तो गाइस स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में और आज Smackdown के एपिसोड में हमें roman reigns और the rock का एक बहुत ही कमाल का प्रोमो सेगमेंट देखने को मिला, जहां पर हमारे the people champion the Rock ने एक्नॉलेज भी कर लिया roman reigns को। तो क्या पूरा सीन हमें वहां पर देखने को मिला, उसी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Wrestle Bug। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम देखते हैं कि Roman Reigns Paul Heyman, Jimmy Uso और सोलो सिकोआ के साथ यहाँ पर रिंग में आते हैं। वो पॉल हेमन से माइक लेकर कहते हैं ग्लेनडेल एरिजोना एक्नॉलेज मी। यहाँ पर कुछ ऑडियंस उन्हें एक्नॉलेज करती है, वहीं कुछ लोग उन्हें बू कर रहे होते हैं। roman reigns कहते हैं कि पहले ज्यादा आवाज आती थी। इसके बाद रोमन कहते हैं चलो एक और बार ट्राई करते हैं, फिनिक्स एरिजोना एक्नॉलेज मी। लेकिन फिर से वही चीजें होती हैं, कुछ लोग उन्हें एक्नॉलेज करते हैं, वहीं कुछ लोग उन्हें बू कर रहे होते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि roman reigns यहाँ पर काफी ज्यादा इरिटेट हो जाते हैं। roman reigns कहते हैं मैं एक और बार कोशिश करने वाला हूं और अगर तुमने मेरा साथ नहीं दिया तो मैं यहाँ से चले जाऊंगा। फिर से वो कहते हैं ग्लेनडेल एरिजोना एक्नॉलेज मी, और इस बार भी बिल्कुल सेम वैसा ही होता है। और अब roman reigns का दिमाग बहुत ही ज्यादा खराब हो जाता है। वो पॉल हेमन से कहते हैं कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ। पॉल से कहते हैं कि एबियो को बुलाओ और हमारे जेट को स्टार्ट करवाओ। वो कहते हैं कि यहाँ पर हमने मुंह दिखाई कर लिया, अब हम यहाँ से जा रहे हैं, हमारा हो गया। लेकिन पॉल हेमन यहाँ पर roman reigns से कहते हैं कि मेरे ट्राइबल चीफ हम यहाँ से अभी नहीं जा सकते क्योंकि वो यहाँ पर आने वाला है, the rock यहाँ पर आने वाला है और तुम मुझे थोड़ा सा टाइम दो। यहाँ पर roman reigns पूरी रिंग में घूमने लगते हैं। तभी पॉल हेमन कहते हैं लेडीज एंड जेंटलमैन थोड़ी देर में यहाँ पर the people's champ the Rock आने वाला है, जो कि इस कंपनी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है और जो कि एक बहुत ही ग्रेटेस्ट मूवी स्टार है। वो आपके सामने होगा कुछ ही देर में, बस इस ब्रेक के बाद। इसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर कमर्शियल आ जाता है और कमर्शियल के तुरंत बाद ही यहाँ पर the rock का थीम सॉन्ग बज जाता है और वो भी यहाँ पर रिंग में आ जाते हैं। यहाँ पर रॉक को भी ऑडियंस काफी ज्यादा बू कर रही होती है। रॉक कहते हैं क्या तुम श्योर हो कि तुम रॉक को बू कर रहे हो? और इससे पहले कि रॉक तुम्हारे खिल्ली उड़ाए, रॉक के पास तुम्हारे लिए काफी अच्छी न्यूज है। रॉक के पास एक ऐसी न्यूज है जो कि तुम्हें काफी ज्यादा पसंद आएगी और रॉक के पास एक ऐसी न्यूज है जिससे कि तुम्हें खुद पर गर्व होगा। और वैसे तो ग्लेनडेल फिनिक्स से 10 किलोमीटर दूर है और यहाँ पर फिनिक्स से आज काफी सारे लोग आए हैं और मुझे पता है क्योंकि ये काफी ज्यादा सेंस बनाता है। रॉक ने यहाँ पर काफी ज्यादा रिसर्च की और फिर उसे पता चला कि ये एक फैक्ट है, ये सिटी गंजेड़ियों और माल फूकने वालों के लिए एक नंबर वन सिटी है और इसका मतलब यही है कि फाइनली तुम्हारी लाइफ का कुछ मतलब है। और जैसे कि तुम बैठे हो और तुम ग्रेटनेस की तरफ देख रहे हो तो finally the Rock has come back to Arizona, यानी फाइनली the rock Arizona में आ चुका है। इसके बाद रॉक यहाँ पर ऑडियंस से कहते हैं ग्लेनडेल क्या तुम्हें समझ आ रहा है? आज रॉक यहाँ पर बहुत ही अच्छे मूड में है, आज वाइज मैन यहाँ पर काफी ज्यादा अच्छे मूड में है, आज रोमन यहाँ पर काफी अच्छे मूड में है, आज यहाँ पर जिमी काफी अच्छे मूड में है और सोलो आज काफी अच्छे मूड में है, क्योंकि एक बार फिर से और कई सालों में प्रोफेशनल रेसलिंग एक बार फिर से कूल है। प्रोफेशनल रेसलिंग काफी ज्यादा मजेदार हो चुकी है और प्रोफेशनल रेसलिंग काफी ज्यादा इलेक्ट्रीफाइंग हो चुकी है। इसीलिए जो बर्मिंघम एलाबामा था वो सोल्ड आउट था, जो सॉल्ट लेक सिटी थी वो सोल्ड आउट थी और आज हम यहाँ पर फिर से सोल्ड आउट है और इसीलिए नेक्स्ट वीक जो कि डैलस टेक्सास में होगी वो भी सोल्ड आउट हो जाएगी। और दो हफ्तों में मेम्फिस टेनेसी जहाँ पर रॉक अपने होम टाउन में वापस आएगा वो भी सोल्ड आउट होगा। और वो इसीलिए क्योंकि रेसलिंग एक बार फिर से अच्छी हो चुकी है और वो भी केवल the rock, Roman Reigns और ब्लड लाइन की वजह से। इसके बाद यहाँ पर रॉकी रॉकी के चैंट्स लगने शुरू हो जाते हैं। रॉक कहते हैं क्या तुम्हें पता है कूल कौन नहीं है, और वो बंदा है तुम्हारा हीरो कोडी रोड्स। और कोडी क्या तुम्हें लगता है तुम अपना मुंह चलाओगे, तुम मुझे चैलेंज करोगे और तुम the great one के साथ एक वन ऑन वन मैच चाहोगे और क्या तुम्हें वो मिल जाएगा? और रॉक ने सब कुछ देखा है, सब कुछ सुना है, लेकिन फिर भी the rock यहाँ पर मना करता है। और तुम्हें लगता है कि तुम्हें ग्रेट वन के साथ एक वन ऑन वन मैच मिल जाएगा क्योंकि तुम चाहते हो, और ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला क्योंकि ऐसा रियल वर्ल्ड नहीं चलता। लेकिन मैं तुम्हें एक चीज बता दूं, पूरा वर्ल्ड चाहता है कि उन्हें द ग्रेट वन के साथ एक वन ऑन वन मैच मिले। और क्या तुम जानते हो और वो कौन है जिसे कि वन ऑन वन मैच चाहिए? और वो हर वो मैन है जो कि इस अरेना में है, वो भी the rock के साथ वन ऑन वन चाहती है। इसके बाद the rock यहाँ पर एक एडल्ट जोक मारते हैं, वो कहते हैं कि तुम यहाँ पर the rock के लिए रेडी नहीं हो। इसके बाद रॉक कहते हैं कि ये वन ऑन वन नहीं होने वाला। और कोडी क्या तुम एक बेवकूफ हो, तुम्हें लगता है कि तुम रॉक के साथ एक वन ऑन वन मैच लड़ सकते हो? और क्या तुम बेवकूफ हो, तुम्हें हिस्ट्री का one of the biggest main event मिला है जो कि मेरे कजन roman reigns के साथ होने वाला है, और तुम यहाँ पर the rock को चैलेंज कर रहे हो। मैंने roman reigns और ब्लड लाइन ने तुम्हारा चैलेंज देख लिया, तुम्हारा चैलेंज सुन लिया है और हमें तुम्हारा चैलेंज समझ आ चुका है। और क्योंकि रॉक एक बिजनेसमैन है इसीलिए रॉक के पास तुम्हारे लिए एक दूसरा ऑफर है, और वो ऑफर ये है, जब तक रॉक इतना कहता है तभी ऑडियंस के बीच से कोई चिल्ला रहा होता है। रॉक कहते हैं कि तुम अपना मुंह बंद करो और इस ऑफर को सुनो। वो कहते हैं कि ऑफर ये है, कोडी तुम्हें लगता है कि तुम काफी ज्यादा टफ हो और तुम्हारा जो नया बेस्ट फ्रेंड है यानी सेथ रॉलिंस है वो एक चलता फिरता जोकर है, और तुम्हें लगता है जो तुम्हारे साथ जोकर सेथ रॉलिंस चल रहा है वो काफी ज्यादा टफ है, तो तुम्हारे लिए मेरा एक चैलेंज है। तो नाइट वन में एक बहुत ही बड़ा हिस्टोरिक टैग टीम मैच होगा और वो होगा कोडी और Seth versus Roman and Rock. और अगर तुम इस मैच को एक्सेप्ट करते हो तो वो कोई नॉर्मल सा टैग टीम मैच नहीं होने वाला, क्योंकि रॉक और रोमन तुम्हें बहुत ही आराम से हरा देंगे। लेकिन हम यहाँ पर एक चीज चाहते हैं और हम तुम्हें एक मौका देना चाहते हैं, और अगर तुम दोनों बेवकूफों ने हम दोनों को नाइट वन में हरा दिया तो नाइट टू में जो तुम्हारा चैंपियनशिप मैच होने वाला है वहां पर ब्लड लाइन इन्वॉल्व नहीं होगी, ना वहां पर कोई जिमी होगा, ना सोलो होगा, ना वाइज मैन होगा और ना ही the rock होगा। हम रेसलमेनिया से बाहर हो जाएंगे। हम यहाँ पर लॉयर्स को बुलाएंगे, उनसे कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाएंगे और ये रॉक का वादा है, ये रोमन का वादा है। और अगर तुमने हमें नाइट वन में हरा दिया तो कोडी तुम्हें अपनी स्टोरी फिनिश करने का अच्छा खासा मौका मिल जाएगा और फिर तुम्हारा roman reigns के साथ एक वन ऑन वन मैच होगा। लेकिन यहाँ पर हमेशा एक लेकिन होता है, लेकिन जब roman reigns और the rock तुम दोनों को नाइट वन में हरा देंगे तब नाइट टू में तुम्हारे मैच में ब्लड लाइन का रूल होगा, वहां पर कुछ भी हो सकता है। रॉक एक चेयर उठा सकता है, हो सकता है जिमी ऊसो वहां पर एक रेफरी बन जाए, और हो सकता है वाइज मैन कोई नया औजार निकाल दे, हो सकता है सोलो वहां पर नेशनल एंथम गाना चाहे, वहां पर पूरी तरह से ब्लड लाइन का रूल होगा। और हाँ, मुझे पता है सोलो का नेशनल एंथम गाना काफी ज्यादा बकवास आइडिया होगा क्योंकि उसकी बहुत ही बेकार आवाज है। और ये हो सकता है कि the rock यहाँ पर चेयर ले और कोडी रोड्स का सर फोड़ दे और वहां पर सारी चीजें लीगल होगी, इसीलिए तुम्हें इस चीज को काफी ध्यान से सोचना होगा। और अगर चलते फिरते जोकर को लगता है कि तुम दोनों टफ हो, तुम roman reigns और the rock को हरा सकते हो, और अगर तुम्हें ऐसा लगता है तो तुम सोच सकते हो और तुम हमें अगले हफ्ते डैलस टेक्सास में मिल सकते हो, जहां पर हम फेस टू फेस खड़े होंगे और फिर तुम अपना जवाब देना। और अगर तुमने हमारा चैलेंज एक्सेप्ट नहीं किया तो तुम भी जानते हो, ये लोग भी जानते हैं और पूरी दुनिया जानती है कि the rock वो हर चीज करेगा जो भी उसकी पावर में है और वो ये मेक श्योर करेगा कि तुम वो टाइटल हार जाओ। और इसके बाद the rock back stage की तरफ इशारा करके कहते हैं कि वहां पर कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जो कि the rock को रोक सकता है। तुम्हें पता है the rock कहाँ बैठता है, तुम्हें पता है the Rock board of director में बैठता है और the rock सब कुछ चलाता है। इसका मतलब तुम समझ सकते हो कि the rock तुम्हारा बॉस है और वहां बैक स्टेज में कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जो कि the rock को रोक सकता है, ना कोई जनरल मैनेजर है और ना ही वहां पर कोई वाइस प्रेसिडेंट है जो कि रॉक को रोक सकता है। रॉक कुछ और कहने वाले होते हैं, तभी हम देखते हैं कि यहाँ पर ट्रिपल एच के चैंट्स लगने शुरू हो जाते हैं और कोडी, अगर तुम हमारा चैलेंज एक्सेप्ट नहीं करते तो रोमन और रॉक तुम्हारी स्टोरी को बहुत ही बुरे ढंग से खत्म करेंगे। तो देखते हैं तुम कितने टफ हो। तुम हमें नेक्स्ट वीक डैलस टेक्सास में मिल सकते हो, तुम हमें Smackdown में मिल सकते हो और तुम हमें आंसर दे सकते हो। इसके बाद the rock अपनी वही लाइन बोलने वाले होते हैं और वो यहाँ पर if you smell बोले देते हैं, लेकिन तभी roman reigns उनका हाथ पकड़ लेते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर होली शिट के चैंट लगने शुरू हो जाते हैं। इसके बाद roman reigns पॉल हेमन से माइक लेते हैं और वो the rock से कहते हैं कि मुझे तुमसे कुछ चाहिए, मैं अपनी फैमिली के लिए कुछ भी करूंगा लेकिन मुझे तुमसे एक चीज चाहिए। इसके बाद वो the rock से कहते हैं कि मुझे एक्नॉलेज करो। रॉक यहाँ पर काफी ज्यादा शॉक हो जाते हैं। पहले तो ऐसा लग रहा था कि वो roman reigns को एक्नॉलेज नहीं करने वाले क्योंकि वो इतने बड़े सुपरस्टार हैं तो वो ऐसा क्यों ही करेंगे, लेकिन वो roman reigns को यहाँ पर एक्नॉलेज कर देते हैं। वो roman reigns से कहते हैं कि Roman Reigns, I acknowledge you as my tribal chief, यानी मैं तुम्हें अपने ट्राइबल चीफ के तौर पर एक्नॉलेज करता हूं। इतना कहकर the rock हाथ आगे बढ़ाते हैं और वो roman reigns को गले लगा लेते हैं। ऑडियंस यहाँ पर you sold out के चैंट्स लगा रहे होते हैं, यानी तुम बिक गए। लेकिन the rock इस चीज का जवाब देते हुए कहते हैं कि बेवकूफों, the rock तुम्हें इसका मतलब समझाएगा, ये फैमिली है और हम दोनों फैमिली के लिए कुछ भी करेंगे और अब तुम घर जाओ और थोड़ा सा माल और फूको। इतना कहने के बाद the rock फिर से कहते हैं if you smell, और इसके बाद वो माइक यहाँ पर roman reigns को दे देते हैं। इसके बाद roman reigns कहते हैं what bloodline is cooking, और इसी के साथ ये सेगमेंट यहीं पर खत्म हो जाता है। और एंड में हम यही देखते हैं कि ये सारे यहाँ पर ब्लड लाइन का पोज बनाकर रिंग में खड़े होते हैं, लेकिन the rock यहाँ पर फिर से अपनी उंगलियों के साथ हेरफेर कर रहे होते हैं। पहले तो वो यहाँ पर कोई अलग सा ही साइन बनाते हैं, लेकिन बाद में वो यहाँ पर ब्लड लाइन का साइन बनाते हैं। और कहीं ना कहीं wwe इस चीज से कुछ ना कुछ टीज कर रही है। वो ये भी टीज कर सकते हैं कि the rock यहाँ पर roman reigns को धोखा देने वाले हैं, या फिर केवल ये चीज भी हो सकती है कि ट्रिपल एच ने इस एलिमेंट को इसीलिए ऐड किया हो ताकि ऑडियंस यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाए, ऑडियंस को लगे कि roman reigns को the rock betray करने वाले हैं, लेकिन रेसलमेनिया में वो ऐसा करे ही ना। तो काफी सारी चीजें हो सकती हैं और ये story line day by day काफी ज्यादा कमाल की होती जा रही है। बाकी गाइस यही था roman reigns और the rock का आज का फुल प्रोमो सेगमेंट। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।